आज हम बार्पोड के साथ जैसे कि आप यहां पे देख रहे हैं बार्पोड आपको वर्टिकल लाइनिंग में दिख रहा है और क्यूर कोड एक आपको बॉक्स में छोटे-छोटे बॉक्स के साथ में दिख रहा है तो बार्पोड का यूज कहां होता है और क्यूर कोड का यूज कहां होता है बार्पोड का यूज आप किसी वेल्यू के लिए या कुछ नमबर्स के लिए करते हैं और क्यूर कोड का यूज इंफरमेशन इस्टोर करने के लिए करते हैं जैसे कि वेबसाइड इंफरमेशन फे अगर आप चाहते हैं कि आपको आपका एक प्रस्टाल बार्कोड बनाना है या प्रस्टाल इंफांशन के क्योड बनाना है तो आप बना सकते हैं ओई फिरी में कैसे देखिए उसके लिए हमको गूगल में जाना होगा चले गूगल में चलते हैं गूगल में आपको यहाँ पर Free QR Code Generator Software टाइप करना परेगा और यहाँ पर QR Code Generator Free Software आ गया है और आपको किस इंफरमेशनल QR Code बनाना है वेबसाइट का चाहिए फेस्बुक का चाहिए या और किस इंफरमेशन का चाहिए तो आप यहाँ पर टाइप करेंगे और जनरेट QR Code बोलेंगे तो आपको एक QR Code जनरेट हो जाएँगा जिसको आप स्कैन करके इसके अंदर की इंफरमेशन को रीट कर सकते हैं बड़ी इंफरमेशन को एक छोड़े से कोड में कनवर्ट कर सकते हैं इसके लिए QR Code रीट करने के लिए multiple software's available है अगर आप चाहते हैं कि मुबाइल के जरीए से आपको scan करना है तो मुबाइल का भी एक QR आप डाउनलोड कर ले सकते हैं सेम इसी तरह बार कोड जनरेटर होता है फिरी बार कोड फिरी बार कोड जनरेटर फिरी ऑनलाइन बार कोड जनरेटर पर क्लिक किजिए और यहां पर आपको क्या टाइप करना है वो टाइप किजिए और जनरेट वन बार कोड पर रो पर क्लिक किजिए तो आप देख सकते हैं पर बार कोड जनरेटर हो गया तो इस तरह हम बार कोड को जनरेटर कर सकते हैं और QR कोड को जनरेटर कर सकते हैं तो उभीद है अपको वीडियो पसनायागा मेरे इस वीडियो को लाइक किजिए और साती साथ एक आईकॉन बटन पर किलिक किजिए जोके बेल आइक बटन होता है जिसके दरी आपको मेरे दर वीडियो की सब्सक्राइब किजिए